इस लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस घंटी वाले आइकन को दबा के लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन।
नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है एजुकेशन जोन। और आज का हमारा वीडियो है Mdsu University में जो BA first year का फर्स्ट पेपर जो चलता है History का, उस पेपर के बारे में हम डिटेल से बात करेंगे History के अंदर। तो हमने कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनाए हैं जो लास्ट ईयर आए हैं, उन्हीं क्वेश्चनों के माध्यम से हमने आपके लिए नए जो क्वेश्चन है वो तैयार किए हैं। और हम आपको इस वीडियो में पूरा पैटर्न बताने वाले हैं, किस तरह से आपके क्वेश्चन आते हैं, आपको किस तरह से आंसर देने हैं, वो सारी चीज़ हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एंड स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही साथ इस वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपके इसमें पेपर तीन पार्ट में डिवाइड होता है, जैसे इसमें लिखा हुआ है हमने बनाया है उस हिसाब से। जैसे कि इसमें तीन आपके दिए होंगे, खंड ए, खंड ब और खंड स, इसमें तीन दिए होंगे। जैसे ये फर्स्ट वाला बीस नंबर का होता है, सेकंड वाला भी बीस नंबर का होता है एंड थर्ड वाला साठ नंबर का होता है। इसमें तीन क्वेश्चन आपको करने होते हैं बीस बीस नंबर के। जो फर्स्ट वाला है उसके जो आंसर आपको बीस शब्दों में देने हैं एंड जो सेकंड पार्ट है उसका आपको देना है पचास शब्दों में एंड थर्ड पार्ट का आपको चार सौ शब्दों में देना है। तो चलिए हम देखते हैं। तो हम देखते हैं खंड ए। तो खंड ए में जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है जैसे सभ्यता शब्द से आप क्या समझते हो। जैसे संस्कृति और सभ्यता का क्वेश्चन आता है तो उसमें से आपसे सभ्यता का क्वेश्चन पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसको देख लीजिएगा सभ्यता किसे कहते हैं। उसके बाद इसमें सेकंड क्वेश्चन है निवारण, निवारण किसे कहते हैं। उसके बाद तीसरा क्वेश्चन इसमें दिया हुआ है वैदिक काल में त्रि क्या है, तो आपको इसका आंसर देना है। वैदिक काल से ये क्वेश्चन पूछा गया है, त्रि क्या है, जो तीन वेद होते हैं प्रथम उन्हें त्रि बोलते हैं। फिर देखिए महायान एंड हीनयान, इनके बारे में क्वेश्चन आ सकता है। जो बौद्ध धर्म की शाखाएं हैं उनके बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है। फिर पाँच नंबर क्वेश्चन दिया गया है संस्कार, संस्कार किसे कहते हैं। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है चतुर्वर्ग, चतुर्वर्ग किसे कह सकते हैं। ये आएंगे आपके जो छोटे वाले क्वेश्चन होते हैं, दस क्वेश्चन आते हैं दो दो नंबर के, बीस नंबर के टोटल ये क्वेश्चन होता है, तो आपको जो है उन क्वेश्चन में से ये पूछा जा सकता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है गांधर्व विवाह, गांधर्व विवाह किसे कहते हैं, उसके बारे में आपको शॉर्ट में बीस शब्दों में लिखना है।
उसके बाद है पुरुषार्थ, कितने पुरुषार्थ है तो आपको उनके नाम लिख देने हैं। फिर आपको लिखना है तक्षशिला विश्वविद्यालय। तक्षशिला विश्वविद्यालय पर आपको 20 लाइनें या सॉरी 20 शब्द आपको इसमें लिखने हैं। फिर नेक्स्ट है गीतांजलि। गीतांजलि जो पुस्तक है उसके ऊपर आपको मिनिमम 20 शब्दों पे इसमें लिखना है, 20 शब्द इसमें लिखने हैं। फिर बात करते हैं जो चार चार नंबर के क्वेश्चन आने वाले हैं वो, जैसे इसमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है टैगोर के धार्मिक विचारों की विवेचना कीजिए। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन इसमें दिया गया है शुद्धि आंदोलन से आप क्या समझते हो। फिर है वर्ण व्यवस्था से आप क्या समझते हो या इसका जो महत्व है वो आपको बताना है। वर्ण व्यवस्था का शॉर्ट में ही आपको बताना है, 50 शब्दों में ही। फिर दूसरा क्वेश्चन है महाभारत का धार्मिक महत्व है, आपको महाभारत के धार्मिक महत्व को 50 शब्दों में यहाँ पे समझाना है। उसके बाद आपका आता है गुप्त काल में विज्ञान का विकास। जी हाँ, गुप्त काल में विज्ञान का जो विकास हुआ था उसके बारे में आपको डिटेल से 50 शब्दों में बताना है। फिर अगला क्वेश्चन है मुगल काल की वास्तुकला का महत्व है। मुगल काल की वास्तुकला के बारे में आपको यहाँ पे बताना है। अगला क्वेश्चन है प्राचीन भारत के प्रमुख शिक्षा के केंद्र, जो प्राचीन समय में जैसे तक्षशिला विश्वविद्यालय के बारे में आपसे पहले पूछा गया था, उसी हिसाब से आपको जो भी विश्वविद्यालय प्राचीन समय थे, थे तो उनके बारे में आपको इसमें बताना है। फिर रामकृष्ण मिशन, ये भी आपसे पूछा जा सकता है, इसके बारे में आपको कम से कम 50 शब्दों में लिखना है। फिर गांधार शैली, गांधार शैली के बारे में आपको कम से कम 50 शब्दों में लिखना है। राजपूत चित्रकला से आप क्या समझते हैं, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से देख सकते हो और इसमें भी आपको 50 शब्दों में लिखना है। ये क्वेश्चन आपके 4 नंबर के, तो इस पार्ट में आपके 10 क्वेश्चन होंगे टोटल। ठीक है, जो आपका सेकंड पार्ट है उसमें 10 क्वेश्चन होंगे एंड आपको उसमें से 5 क्वेश्चन ही करने होंगे। चलिए अब थर्ड पार्ट पे देखते हैं। जो आपका थर्ड पार्ट है उसके अंदर आपको 3 क्वेश्चन करने हैं एंड एक क्वेश्चन आपके 20 नंबर का इसमें होने वाला है, 20 नंबर का। तो इसमें देखते हैं कौन कौन सी क्वेश्चन है। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन ये है, ब्रह्म समाज की का धार्मिक एवं सामाजिक महत्व को बताइए। तो इसमें आपको पूरा डिटेल से देना है, 400 शब्दों में मिनिमम इसमें लिखना होता है आपको। फिर देखिए भारतीय संस्कृति की प्रमुख विशेषताएं बताइए, तो आपको इसका क्वेश्चन भी डिटेल से देना है। फिर है सिंधु सभ्यता के धार्मिक सॉरी सिंधु घाटी सिंधु सभ्यता के धर्म पर टिप्पणी लिखिए, तो आपको इस पे डिटेल से सिंधु घाटी सभ्यता के जो धार्मिक महत्व है उन पे डिटेल से लिखना है।